नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है भारत के सबसे बड़े और विश्वसनीय न्यूज़ चैनल STF News के ऊपर। दोस्तों, इस वक्त एक बहुत बड़ी वो खबर निकल कर आ रही है कि झारखंड विधानसभा चुनाव 2019 को लेकर। जी दोस्तों, झारखंड विधानसभा चुनाव 2019 के तीन चरणों की वोटिंग हो चुकी है और इसके बाद हमारी टीम ने इक्यासी सीटों के वो पूरे पर एक सर्वे किया है, जिसके अंदर भारतीय जनता पार्टी की वो बड़ी हार हो रही है। जी दोस्तों, झारखंड विधानसभा चुनाव 2019 के अंदर कांग्रेस पार्टी और इसके साथ झारखंड मुक्ति मोर्चा हेमंत सोरेन के नेतृत्व में, जबकि राष्ट्रीय जनता दल, ये तीनों पार्टियां मिलकर वो एक बड़ी जीत की तरफ वो बढ़ रही है। जी दोस्तों, यहाँ तक कि झारखंड के अंदर भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री उम्मीदवार रघुवर दास, जिनको कांग्रेस के वो गौरव वल्लभ कड़ी टक्कर है वो दे रहे हैं। जी दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी है वो इस बार मात्र सात सीटों के ऊपर वो झारखंड के अंदर सिमटती हुई दिखाई दे रही है और इसका प्रमुख कारण है कि भारतीय जनता पार्टी की जो नीतियाँ बेरोजगारी और महंगाई बढ़ने का कारण है वो बहुत ही बड़ा है। वहीं पर कांग्रेस की अगर बात करते हैं तो कांग्रेस 21 सीटों के ऊपर जीत दर्ज कर रही है और राज्य की दूसरी सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभर रही है। जी दोस्तों, कांग्रेस वो एक बहुत बड़ी पार्टी के रूप में वो इस बार उभर कर आ रही है। वहीं पर अगर बात करते हैं झारखंड मुक्ति मोर्चा की, तो झारखंड मुक्ति मोर्चा भी महागठबंधन का हिस्सा है और सबसे बड़ी पार्टी के रूप में वो उभर कर आ रहा है, जो हेमंत के नेतृत्व के अंदर वो चुनाव लड़ रहे हैं। वहीं पर अगर बात करते हैं इस बार AIMIM की, तो हैदराबाद से निकलकर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी भी इस बार यहाँ पर पाँच सीटें वो जीत रही है। जी दोस्तों, इस बार ये एक बहुत ही बड़ा वो उलटफेर होने वाला है कि पाँच सीटों के ऊपर एमआईएम पार्टी भी है वो जीत रही है। वहीं पर अन्य के खाते के अंदर वो सत्रह सीटें जा रही है, जिनमें से तीन सीटें महागठबंधन की हिस्सा राष्ट्रीय जनता दल की है, जबकि इनके अलावा झारखंड विकास मोर्चा और अन्य छोटे दल है वो और निर्दलीय है वो मिलकर वो सीटें जीत रहे हैं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि झारखंड के अंदर वो इस बार किसकी सरकार बनने जा रही है और आप इस बार झारखंड के अंदर किसको सपोर्ट कर रहे हो और किसकी सरकार देखना चाहते हो? कमेंट बॉक्स के अंदर अपनी राय ज़रूर दें।